सबसे पहले तो मेरे सभी साथियों को जय गुरुदेव, तान गुरुदेव जी, सतनाम सत साहिब। साथियों, आज एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है जो इंटरनेट पर वायरल वायरल हो रहा है। उसके अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत सी ऐसी मानसिक मानसिकता है जो हमारे गुरु रविदास महाराज जी को भगत कहकर संबोधित करते हैं। मैं ये चाहता हूँ कि जो लोग हमारे रहबर को भगत कहकर बोलते हैं, सबसे पहले वो श्री गुरु ग्रंथ साहिब को पढ़ें और जो बाणी हमारे रहबर ने लिखी है या फिर जो बाणी जितने भी महान पुरुषों ने लिखी है उनको पढ़ें, तब उनको समझ में आएगा। साथियों, श्री गुरु ग्रंथ साहिब बनाने का मतलब यही था कि जितने भी गुरु रहबरों की बाणी उसमें दर्ज है वो सब गुरु हैं और इसके बाद कोई गुरु नहीं होगा, क्योंकि हम लोग गुरु ग्रंथ साहिब को ही अपना गुरु मानेंगे और बाणी को ही अपने जीवन में अपनाएंगे और अपने जीवन का उद्धार करेंगे। साथियों, अब अब मैं आपको एक बात बताऊंगा, ये बात बड़ी गंभीर है, उस बात को ज़रा सोचना और इस वीडियो को भी आप शेयर करना और काफ़ी लोगों के साथ इसको शेयर करना इस वीडियो को। सबसे पहली बात, गुरु कौन है? कौन है गुरु? सबसे पहले हमें ये बात समझनी पड़ेगी। गुरु वो है जो अंधेरे से उजाले में लेकर आए। गुरु वो है जो मजलूमों की, दबे कुचलों की आवाज़ उठाए। गुरु वो है जो रास्ते से भटके हुए इंसान को रास्ते पर लाए। वो गुरु है, उसको गुरु का दर्जा दिया जाता है। आज से साढ़े छः सौ साल पहले जब सतगुरु रविदास महाराज जी का काशी बनारस में जन्म हुआ, उस टाइम पर दोस्तों इतना अत्याचार था, इतना ज़्यादा अत्याचार था कि हमारे समाज के लोगों को, हमारे समाज को की बात नहीं कर रहा मैं, सभी समाज के साथ इतना भेदभाव किया जाता था। तो सतगुरु रविदास महाराज जी ने जन्म लिया और वहाँ पर सतगुरु रविदास महाराज जी ने इस क्रूर मानवता की विरोधी विचारधारा का खंडन किया और उन्होंने इस पूरी मानवता को एक सच्चा और पावन उपदेश दिया और वो उपदेश सुनकर लाखों करोड़ों लोगों का जीवन उद्धार हुआ। साथियों, बहुत से बहुत से लोग ये एग्जाम्पल देते हैं कि सतगुरु रविदास महाराज जी ने अपनी वाणी के अंदर ही अपने आप को भगत कहकर संबोधित किया है, इसलिए हम उनको भगत बुलाएंगे। अरे सतगुरु रविदास महाराज जी ने जो प्यार उस परमात्मा के साथ, उस यूनिवर्स के भगत हैं वो वो तुम उनको भगत नहीं बोल सकते। यहाँ पर जो लड़ाई है दो साथियों, ये लड़ाई है कि भगत साबित करने की, ये लड़ाई है गुरु साबित करने के लिए। लेकिन मैं ये बोलूँगा कि ये लड़ाई ये नहीं है। जो हमारे गुरु हैं वो तो गुरुओं के भी गुरु हैं, उनको संतों में संत सतगुरु रविदास जी।
गुरु अर्जुन देव जी ने कहा कि सतगुरु रविदास जी ठाकुर बनाए, कि जो गुरु रविदास हैं वो भगवान बन के आ गए हैं। और उन्होंने ऐसा क्यों लिखा गुरु ग्रंथ साहब के अंदर? ये बहुत ही गंभीर विषय हैं, इन पर हमें बात करनी चाहिए। सतगुरु रविदास महाराज जी ने लिखा कि कह रविदास खलास चमारा, जो हम सहरी सो मीत हमारा। साथियों, अगर गुरु ग्रंथ साहिब जात पात से ऊपर है तो सतगुरु रविदास महाराज जी के पीछे जो चमार जात लिखी हुई है वो क्यों अलाउड की है इसके अंदर? तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब में सतगुरु रविदास महाराज की जो विचारधारा थी, है ना, जो उनकी बाणियाँ थी, वो एकदम निष्पाक और निष-, निष्पक्ष बाणियाँ लिखी हैं सतगुरु रविदास महाराज जी ने, जिन्होंने इस पूरी मानवता को एक नई दिशा निर्देश दी है। तो साथियों, इस पे मैं और भी डिटेल से वीडियो बनाऊंगा, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, कमेंट करना और शेयर ज़रूर करना, ताकि इस मनुवादी जो सोच है, जो ये घटिया सोच है, इस पर थप्पड़ लग सके। क्योंकि संत शिरोमणि सतगुरु रविदास महाराज जी।